हेलो फ्रेंड्स, is video में मैं बात करने वाला हूं कि हम स्टार में हम motor का connection किस तरह से करेंगे, delta में motor का connection किस तरह से करेंगे और star delta में motor का connection किस तरह से करेंगे। इसमें मैं ए टू जेड क्लियर करूंगा। इसके बाद कभी भी connection करने में कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। एक ही बार connection करने में आपका जो motor का रोटेशन होगा वो बिल्कुल ओके चलेगा। तो बिना देर किए चलिए video को स्टार्ट करते हैं और एक एक को समझते हैं एक सिंपल diagram से। तो ये देखिए, जो मैं motor का टर्मिनल दिखाया हूं, motor में हमारा जो होता है छह टर्मिनल होता है। उसके बाद हमें मान लीजिए स्टार में connection करना है, motor को स्टार में connection करना है। तो सबसे पहले हम लोगों को उस जो फेरुल नंबर होता है, motor का जो फेरुल नंबर होता है यू वी डब्ल्यू करके लिखा होता है। तो यू वी डब्ल्यू का मतलब क्या है, तो मैं यहां पर लिख दिया हूं। यू का मतलब हो गया आर फेस, यू का मतलब हो गया आर फेस, यू जहां रहेगा वहां हम आर फेस कनेक्ट करेंगे। वी का मतलब हो गया वाई फेस, डब्ल्यू का मतलब हो गया बी फेस। तो हमको यही याद रखना है, तो हम लोगों को यही याद रखना है यू वी डब्ल्यू मतलब आर वाई बी, ये याद हो गया। अब हम connection कैसे करेंगे। अब मान लीजिए हमें motor के स्टार में connection करना है। स्टार में connection करने के लिए क्या होता है, छह पत्ती है हमारा, छह टर्मिनल है। क्या करते हैं हम, एक तरफ का तीनों शॉर्ट कर देते हैं और एक तरफ यू में R face, V Y face, W B face connect कर देते हैं। तो हमारा एक connection जो है स्टार में हो गया, ये स्टार में connection हो गया। ये बाइंडिंग, बाइंडिंग के बारे में एक बार जान लेते हैं। ये जैसे हमारा U1, अगर U1 binding होना स्टार्ट हुआ तो उसका दूसरा सिरा निकलेगा तो U2 हो गया। U V1 binding होना स्टार्ट होगा तो V2 निकल जाएगा। तो कोई भी बाइंडिंग होगा, एक सिरे से स्टार्ट होगा तो दूसरा सिरा निकलेगा। तो स्टार का connection हम इसी तरह से करेंगे, एक तरफ का शॉर्ट कर देंगे और दूसरे तरफ R face, Y face, B face लाके कनेक्ट कर देंगे। तो हमारा स्टार का connection कंप्लीट हो गया। अब मान लीजिए बाय चांस उल्टा चल रहा है motor, तब क्या करेंगे, तो फेस जो है फेस को आपस में एक्सचेंज कर देंगे। जैसे आर को वाई पे कनेक्ट कर देंगे, वाई को आर पे कनेक्ट कर देंगे, तो जो रोटेशन होगा motor का वो बिल्कुल ओके हो जाएगा। तो स्टार का क्लियर हो गया। अब हम delta motor का connection, delta में motor का connection किस तरह से करेंगे, तो delta के तरफ चलते हैं। तो delta motor connection, तो delta में क्या करेंगे, सामने सामने का जो पत्ती होगा, सामने सामने पत्ती को हम शॉर्ट कर देंगे, सामने सामने पत्ती को शॉर्ट करेंगे। उसके बाद, बाद हम आर वाई बी एक तरफ कनेक्ट कर देंगे।
आर वाई बी कनेक्ट कर देंगे, हमारा जो मोटर होगा वो बिल्कुल ओके चलेगा। बाई चांस उल्टा चल रहा है तो हम आपस में फेस को एक्सचेंज कर देंगे, फिर भी उल्टा चल रहा है तो बी से एक्सचेंज करेंगे। मतलब अगर हमारा मोटर का रोटेशन उल्टा है, मतलब मोटर चल रहा है उसका रोटेशन उल्टा है, तो उस समय क्या करेंगे, हम फेस को जो है एक्सचेंज कर देंगे आपस में। तो हमारा डेल्टा का कनेक्शन कुछ इस तरह से करेंगे, स्टार में हम एक तरफ का पत्ती को शॉर्ट करेंगे, डेल्टा में हम सामने सामने के पत्ती को शॉर्ट करेंगे। अब सबसे मेन हर कोई कंफ्यूज होता है star delta motor का कनेक्शन में, हर कोई कंफ्यूज होता है star delta motor का कनेक्शन में। तो मैं एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा कि हमेशा याद रहेगा और कभी भी कनेक्शन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। तो star delta motor के कनेक्शन में पहला बात तो हम कहीं पर किसी भी पत्ती से किसी भी पत्ती को शॉर्ट नहीं करेंगे। जैसे हमारा ये छह टर्मिनल है तो छह छह टर्मिनल अलग अलग रहेगा, हम कहीं पत्ती को निकाल देंगे क्योंकि पत्ती लगा रहता है, उसको हम निकाल देंगे, शॉर्ट नहीं करेंगे। पहला काम हो गया। दूसरा काम, star delta motor का कनेक्शन करते टाइम एक मल्टीमीटर होना चाहिए जिससे हम कंटिन्यूटी चेक करेंगे। उसके बाद पहले हम कंटिन्यूटी को चेक करेंगे कि कुछ इस तरह से हमारा टर्मिनल है या नहीं है। जैसे U V W, W U V, मतलब हम कंटिन्यूटी जैसे मल्टीमीटर को लगाएंगे, यहां यहां पर लगाएं तो इससे हमारा you to continuity बजेगा, we one पे लगाएंगे, we to पे लगाएंगे, लगाएंगे तो कंटिन्यूटी बजेगा, और डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू पे लगाएंगे तो कंटिन्यूटी बजेगा। अब कनेक्शन कैसे करेंगे, हमें ये याद है यू का मतलब आर, वी का मतलब वाई, डब्ल्यू का मतलब बी फेस, मतलब R phase, Y phase, B phase. पहले पहले नंबर पे हम जो star delta starter में हमारा तीन कॉन्टेक्टर होता है, एक तो हमारा मेन का कॉन्टेक्टर होता है, एक हमारा डेल्टा का कॉन्टेक्टर होता है और एक हमारा स्टार का कॉन्टेक्टर होता है। तो शुरू में जो star delta starter जब चलता है तो उस समय पहले हमारा मेन कॉन्टेक्टर होल्ड होता है, मेन और स्टार का होल्ड होता है। उसके बाद जो भी हमारा टाइमर सेटिंग रहेगा उतना देर बाद जाके हमारा मेन और डेल्टा चलता है, स्टार ऑफ हो जाता है। तो क्या करेंगे, पहले शुरू में हम U one V one W one देखेंगे। अगर नहीं है तो भी, अगर नहीं है, मान लीजिए मोटर के टर्मिनल में फेरुल नंबर ही नहीं है, U one V one W one लिखा ही नहीं है, तो उस समय हम क्या करेंगे, आर वाई बी एक तरफ कनेक्ट कर देंगे। अब सबसे समझने वाला बात यही होता है कि डेल्टा का कनेक्शन हम जो मेन मेन से हमारा आउटपुट निकलता है और डेल्टा और स्टार का दोनों का एक ही आउटपुट निकलता है। तो हमारा तीन वायर हो, तीन वायर हमारा डेल्टा का, तो छह छह वायर हो गया। तो हम मेन का जो है आर वाई बी एक सिरे में लगा देंगे। अब हम मल्टीमीटर से चेक किए हैं, जैसे हमारा जो आर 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 हम जहां पर कनेक्ट किए हैं उसमें हम क्या करेंगे, कंटिन्यूटी देखेंगे। यहां हम लगाए मल्टीमीटर का एक प्रोब, दूसरे प्रोब से हम चेक किए तो हमारा कंटिन्यूटी इस पे बजा। आर के साथ क्या है, हम डेल्टा का वाई फेस जोड़ेंगे। आर के साथ मेन का हमारा आर है, उसके साथ हम डेल्टा का वाई फेस कनेक्ट करेंगे, वाई फेस कनेक्ट कर दिए। उसके बाद क्या करेंगे, फिर ये हमारा वाई फेस है, वाई फेस के वाई फेस मेन का है, उसके बाद डेल्टा से जो आउटपुट आ रहा है उस, उसका हम बी फेस कनेक्ट करेंगे। कंटिन्यूटी से चेक कर लेंगे, बी फेस कनेक्ट करेंगे। उसके बाद जो हमारा बी फेस जहां पर कनेक्ट है वहां पर हम आर फेस कनेक्ट करेंगे। तो हम याद कैसे रखेंगे कि हम कौन सा कैसे कनेक्ट करेंगे, तो हमको हर कोई फेस जब phase R phase Y phase B phase ऐसे ही पड़ता है, R phase Y phase B phase ऐसे ही पड़ता है। तो हम लोगों को R phase R phase Y phase B phase याद रखना, R phase Y phase B phase याद हो गया। अब जब हम कनेक्ट करेंगे अगला, तो हम मेन का कनेक्ट किए, जब हम डेल्टा का कनेक्ट करेंगे तो वाई फेस से शुरू करेंगे, वाई फेस बी फेस, उसके बाद पीछे आ जाएंगे आर फेस, आर फेस को कनेक्ट करेंगे। तो ये देखिए मैं यहां पर लिख भी दिया हूं सिंपल में, आर के साथ वाई, मतलब आर जो हमारा बाइंडिंग होना स्टार्ट हुआ और दूसरा जो आउटपुट निकला, ये जो हमारा बाइंडिंग मोटर का, ये तो मैं अंदर का दिखाया हूं, मोटर का बाइंडिंग कुछ इसी तरह से होता है। तो आर का जो बाइंडिंग होगा, आर के बाइंडिंग में हमारा आर फेस, आर फेस एक तरफ कनेक्ट हो गया, उसके दूसरे सिरे पे हम वाई फेस को कनेक्ट करेंगे। उसके बाद वाई फेस का जो बाइंडिंग है उसके दूसरे सिरे पे हम बी फेस को कनेक्ट करेंगे, और बी फेस का जो बाइंडिंग है उसके दूसरे सिरे पर हम आर फेस को कनेक्ट करेंगे। अगर हम इस तरह से कनेक्शन कर रहे हैं, इस तरह से अगर हम कनेक्शन कर रहे हैं तो जो मोटर होगा हमारा star delta जो मोटर होगा वो बिल्कुल एक बार कनेक्शन करने में बिल्कुल ओके चलेगा। हो सकता हो कि अगर इस तरह से आप कनेक्ट किए, हो सकता हो फेरुल नंबर ना रहा हो तो हमारा फेस जो है इधर उधर हो गया हो, मोटर चलेगा लेकिन क्या होगा, उल्टा चलेगा। तो उल्टा चलेगा, उसको सीधा किस तरह से करेंगे? सीधा करने के लिए हम कोई भी, अगर हम इधर मेन का जो आउटपुट, मेन कॉन्टेक्टर का आउटपुट आके मोटर में कनेक्ट हो रहा है, उस फेस को आपस में अगर एक्सचेंज करेंगे, जो भी हम आपस में जैसे आर वाई को आपस में एक्सचेंज कर रहे हैं, तो हम डेल्टा का भी जो आउटपुट, डेल्टा कॉन्टेक्टर का जो आउटपुट आया है मोटर में कनेक्ट है, उसको भी आपस में एक्सचेंज करेंगे। जब भी हम मेन के, अब मेन जो हमारा मेन का आउटपुट कंडक्टर का आया है मोटर में कनेक्ट है, इसको मान लीजिए आर से वाई फेस एक्सचेंज कर रहे हैं तो यहाँ पर भी हम आर और वाई फेस आपस में एक्सचेंज करेंगे। एक्सचेंज करेंगे तो मोटर का जो रोटेशन होगा वो बिल्कुल ओके हो जाएगा, बिल्कुल सीधा चलेगा। अगर इस तरह से देख के हम कनेक्शन करेंगे star delta motor में तो रोटेशन एक ही बार में बिल्कुल ओके चलेगा, आपको बा, बाद में एक्सचेंज करने का कोई जरूरत नहीं है। तो कभी भी हम star delta motor का कनेक्शन करेंगे तो ऐसा नहीं कि हम मेन का एक वायर इधर जोड़े, एक वायर उधर जोड़े, एक वायर इधर जोड़े, एक वायर उधर जोड़े। मेन का एक तरफ कनेक्ट करेंगे और डेल्टा का एक तरफ कनेक्ट करेंगे। अब यही देखना है हमको, जिसमें हम आर फेस कनेक्ट किए उसका दूसरे सिरे पे हम वाई फेस कनेक्ट करें, जिस, जिसमें हम वाई फेस कनेक्ट किए उसके दूसरे सिरे पर हम बी फेस कनेक्ट करें। बी फेस मतलब ये डेल्टा का जो आउटपुट आएगा, और जिसमें हम बी फेस कनेक्ट किए मेन का उसके दूसरे सिरे पर हम आर फेस कनेक्ट करें। तो ये, ये याद रखिए, आर के साथ वाई, वाई के साथ बी, बी के साथ आर. और सबसे बड़ी बात हम लोगों को ये भी याद रखना है, यू का मतलब आर फेस है, वी का मतलब वाई फेस है, डब्ल्यू का मतलब बी फेस है। तो हम इस video में जाने स्टार मोटर का कनेक्शन, delta motor का कनेक्शन और star delta motor का कनेक्शन। तो star delta motor का कनेक्शन ए टू जेड मैं क्लियर कर दिया। तो इस video में इतना ही जाने, फिर जानेंगे नेक्स्ट video में। जानकारी अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और video को लाइक और शेयर करना ना भूलें। Thank you.